हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल Rojgar samachar। तो दोस्तों, रेलवे ने 1,30,000 पदों के लिए भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ऑनलाइन फॉर्म 28 फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। 2019 की रेलवे की ये सबसे बड़ी भर्ती है। तो आइए देखते हैं इसके नोटिफिकेशन के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आप यहाँ ये government of India ministry of railways का नोटिफिकेशन देख रहे हैं। इसमें लिखा है railway recruitment board RRB and railway recruitment cell invite online application form for eligible candidates around one lakh thirty thousand vacancy for the post of. तो इन इन वैकेंसियों के लिए 1,30,000 पदों के लिए भर्ती निकाल रहे हैं। तो नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी यानी NTPC में junior clerk, typist, accountant clerk cum typist, train clerk, commercial cum ticket clerk, traffic assistant, इसके बाद commercial cum ticket clerk, senior clerk, junior accountant, इसके बाद आगे स्टेशन मास्टर, इन सब के लिए जो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं वो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं 28 फरवरी से। और इसका जो नोटिफिकेशन है RRB C N zero one oblique दो हज़ार उन्नीस है। इसके बाद दूसरी पोस्टें हैं पैरामेडिकल स्टाफ के लिए, लाइक स्टाफ नर्स हैं, हेल्थ ये इंस्पेक्टर हैं, इसके बाद में फार्मासिस्ट हैं, ईसीजी टेक्नीशियन हैं, लैब असिस्टेंट हैं, लैब सुपरिटेंडेंट हैं। तो इनके लिए जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है वो हो रहा है 4 मार्च 2019 से और इसका RRB notification है C N E number zero two oblique दो हज़ार उन्नीस। इसके बाद में तीसरी वैकेंसीज है ministerial and isolated categories, like stenographer है, इसमें चीफ लॉ असिस्टेंट है, जूनियर ट्रांसलेटर हिंदी है। तो इनकी जो वैकेंसी स्टार्ट हो रही है, ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, वो 8 मार्च 2019 से हो रहे हैं और इनका जो नोटिफिकेशन नंबर है वो C E N zero three oblique दो हज़ार उन्नीस है। इसके बाद में जो सबसे बड़ी भर्ती हो रही है लेवल 1 पोस्ट की हो रही है, जिसमें track maintenance grade 4, helper assistant in various technical department जैसे electrical engineering, mechanical, S N T department, तो इन ये सारे के सारे इसमें पोस्ट लेवल 1 में आते हैं। तो इसकी जो ओपनिंग डेट है फॉर्म रजिस्ट्रेशन की, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा 12 मार्च 2019 से और इनका जो नोटिफिकेशन होगा वो R R C zero one oblique दो हज़ार उन्नीस होगा। तो ये है कि कौन सी कैटेगरी में कौन सी पोस्टें आती हैं और इनका कितनी तारीख से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है, इसके बारे में जानकारी।
इसके बाद में हम अभी वैकेंसीज के बारे में जानकारी देखते हैं। तो इसमें RRB C E N one दो हज़ार उन्नीस, टू दो हज़ार उन्नीस और R R B C N दो हज़ार उन्नीस, इनमें जो NTPC के पैरामेडिकल स्टाफ और मिनिस्ट्री स्टाफ और आइसोलेटेड कैटेगरी पोस्टों की जो वैकेंसियां हैं वो थर्टी थाउजेंड हैं, अप्रोक्स थर्टी थाउजेंड हैं इन तीन पोस्टों के लिए। इनका कैटेगरी अलग-अलग बता दिया है कि कौन सी पोस्ट में कौन सी कैटेगरी आती है। इसके बाद में जो R R C zero one oblique दो हज़ार उन्नीस वन पोस्टेज हैं वो एक लाख अप्रोक्स वैकेंसी हैं इसमें। तो ये हो गई इनमें वैकेंसियों के बारे में। अभी इसमें एज का हम देखते हैं तो एज इनकी एक सात दो हज़ार उन्नीस को एज के बारे में ये रिस्पेक्टिव RRB और Rrc की वेबसाइट पर बता दिया जाएगा फॉर्म स्टार्ट होने से पहले। ये पे अलाउंस के बारे में और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में भी बता दिया जाएगा वहाँ पर। इसके बाद में हम देखते हैं इसमें फ़ी कितनी होगी। तो फीस इसमें जनरल और ओबीसी कैटेगरी की इसमें पाँच सौ रुपये फ़ीस होगी। और इसके बाद में जो S C, S T, ex serviceman, P W B D S, female, इसके बाद में माइनॉरिटी या फिर ई डब्ल्यू एस हैं जो इकोनॉमिकल वीकर स्टूडेंट हैं उनके लिए फ़ीस दो सौ पचास रुपये होगी। इसके बाद में हम इनकी इम्पोर्टेंट डेट के बारे में देखें तो इनकी जो इम्पोर्टेंट डेट है वो एप्लीकेशन स्टार्ट होने की, तो इसमें जो ओपनिंग डेट है वो N T P C R R Bs की अट्ठाईस तारीख, अट्ठाईस फरवरी एक बजे से शुरू, सॉरी दस बजे से स्टार्ट हो रही है। और इसके बाद में जो दूसरी पोस्टें हैं पैरामेडिकल पोस्टें हैं, वो पैरामेडिकल पोस्टों के लिए चार मार्च दस बजे से स्टार्ट हो रही हैं। और जो इसमें मिनिस्ट्रियल और आइसोलेटेड कैटेगरी की जो पोस्टें हैं उनके लिए आठ मार्च से दस बजे से स्टार्ट हो रही हैं। और जो इसके बाद में लेवल वन की जो एक लाख पोस्टें हैं Rrc की वेबसाइट पर आएंगी, ये बारह मार्च दो हज़ार उन्नीस दस बजे से स्टार्ट हो रही हैं। तो ये थी इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में जानकारी। अब इसकी जो मेन इनकी RRB की वेबसाइट है वो ये है, इसमें इसमें अहमदाबाद के लिए दी गई है R R B Ahmedabad dot G O V dot in. इस प्रकार से अजमेर के R R B Ajmer dot G O V dot in, ये सारी RRB की इनकी वेबसाइट है। आप यहाँ से इनकी रिस्पेक्टिव वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। इसके बाद में इसमें Rrc की वेबसाइट दी गई है, central railways, eastern railways, eastern central railways, eastern coast railways, northern railways, northern central railways और नॉर्दर्न ईस्टर्न रेलवेज और नॉर्दर्न फ्रंटियर रेलवेज। तो इस प्रकार से इसमें सारी जो वैकेंसी ये अपने वेबसाइट दी गई है, ये Rrc की वेबसाइट है, यानी रेलवे रिक्रूटमेंट की सेल की वेबसाइट है। और ये वेबसाइट होंगी लेवल वन पोस्ट के लिए जो एक लाख वैकेंसीज हैं, यानी जो लेवल वन की एक लाख पोस्टें हैं उन पर Rrc पर रजिस्ट्रेशन होगा और जो बाकी मिनिस्ट्रियल की, पैरामेडिकल की और NTPC की पोस्टें हैं उनका RRB पर रजिस्ट्रेशन होगा, यानी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का पर। और Rrc पर ये जो रजिस्ट्रेशन होगा ये सिर्फ ओनली वन पोस्ट के लिए ही होगा। तो दोस्तों ये जानकारी थी रेलवे की वैकेंसी एक लाख तीस हज़ार के बारे में। फॉर्म आ चुके हैं, आप फॉर्म भर दें टाइम से और इसकी तैयारी शुरू कर दें। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, क्योंकि इस प्रकार की जानकारियां हम लेके आते रहते हैं। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। नमस्कार।